Hello friends, welcome to Indian GS. Friends, आज हम लोग झारखंड के most very very important 5000 question answer के अगले पार्ट Part 5 को डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोग मध्यकाल और झारखंड से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनेंगे और उनके उत्तर को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं। पहला प्रश्न है, झारखंड में प्रवेश करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो ये था बख्तियार खिलजी था, जो पहली बार आक्रमण किया था झारखंड में। अब मोहम्मद बिन तुगलक का सेनापति मलिक बयां ने किस क्षेत्र को विजित कर फतेह खान को समर्पित कर दिया था? मतलब जीत कर फतेह खान को सौंप दिया था वहां का शासन करने के लिए। तो ये है चाय चंपा, जो कि अभी हजारीबाग को बोला जाता है इस क्षेत्र को। अब अगला देखते हैं, नागवंशी राजा वेणुकर्ण को पराजित कर सर्वप्रथम कर्द राज किस मुस्लिम शासक ने बनाया? तो ये है अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया। अब आगे देखते हैं, उड़ीसा का गजपति नरेश जिन्होंने झारखंड के विशाल क्षेत्र को अपने अधीन किया, तो ये कौन थे? ये कपिलेंद्र थे। अब अगला पॉइंट, मध्यकालीन भक्ति संत जिन्होंने झारखंड में भागवत धर्म का प्रचार किया, तो ये कौन थे? ये हैं चैतन्य महाप्रभु जी थे। अब अगला पॉइंट देखते हैं, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान, जो प्रथम सुल्तान कौन था जिसने स्वयं झारखंड के विरुद्ध अभियान किया था? तो ये थे फिरोज शाह तुगलक था, जो कि खुद आके झारखंड में अभियान किए थे। अब आगे देखते हैं, शेर शाह के किस सेनापति ने महारथ चेरो को पराजित कर श्याम सुंदर नामक सफेद हाथी जो था, जिसका नाम था श्याम सुंदर, उसको उठा ले गया था? तो ये है ख्वाज खान ने। ये श्याम सुंदर नामक जो सफेद हाथी था वो महारथ चेरो राजा के पास था। अब आगे देखते हैं, परा एवं तेलकुपी के मंदिरों का जीर्णोद्धार किस मुगल सेनापति द्वारा किया गया था? तो ये मानसिंह द्वारा किया गया था। जो परा और तेलकुपी के मंदिरों का जीर्णोद्धार जो होता है उसने मानसिंह ने किया था। अब आगे देखते हैं, अकबर के समकालीन नागवंशी राजा थे, यह मधुकर शाह जी थे, अकबर के समकालीन जो नागवंशी राजा थे। अब औरंगजेब के समकालीन नागवंशी राजा कौन थे? तो ये है रघुनाथ शाह थे, जो कि औरंगजेब के समकालीन थे। इसका कहने का मतलब ये हो गया कि जब औरंगजेब दिल्ली में शासन कर रहे थे तो उस टाइम रघुनाथ शाह भी उसी पैरेलली टाइम में शासन कर रहे थे, नागवंशी राजा थे। अब आगे देखते हैं, वह नागवंशी राजा कौन थे जिन्हें जहांगीर ने 12 वर्ष तक ग्वालियर किले में कैद रखा था? कितने वर्षों तक? 12 वर्षों तक। तो ये थे दुर्जन साल थे। अब आगे देखते हैं, दुर्जन साल को शाह की उपाधि किसने दी? तो ये जहांगीर ने दिया था शाह की उपाधि।
अब आगे देखते हैं, जहांगीर को ग्वालियर किले से मुक्त करने पर दुर्जन साल ने कितनी राशि वार्षिक कर भुगतान करना स्वीकार किया? तो ये है छः हजार रुपये प्रति वर्ष इस इन्होंने देने के लिए स्वीकार किया जब इसको छोड़ा जा रहा था। विदेश यात्री जिन्होंने अपनी यात्रा वृत्तांत में झारखंड के को हीरा प्रदेश के रूप में वर्णित किया, ये कौन है? वर्नियर और ट्रेवेनियर, ये दोनों हैं जिन्होंने झारखंड को क्या कहकर वर्णित किया? हीरा प्रदेश। अब आगे देखते हैं, औरंग का युद्ध 1660 में किसके बीच लड़ा गया? तो ये दाऊद खां एवं साहेब राय के बीच लड़ा गया था। जो औरंग का युद्ध था 1660 में लड़ा गया था। अब अगला पॉइंट, वह चेरो राजा जिसे जहांगीर ने गिरफ्तार कर शेरों के बीच लड़ने के लिए छोड़ दिया था, तो ये है सबल राय जी थे, इसको मतलब गिरफ्तार करके शेरों के बीच छोड़ दिया गया था लड़ने के लिए। आगे देखते हैं, औरंगजेब के समकालीन चेरो राजा कौन थे? तो ये थे मेदिनी राय थे। अब मुगल काल में झारखंड को कहा जाता था, क्या कहा जाता था? तो ये खुखरा या कुकरा प्रदेश कहा जाता था। जब मुगल काल शासन करते थे उस टाइम झारखंड को इस नाम से पुकारा जाता था, खुखरा या फिर कुकरा प्रदेश। अब किस मराठा सेनापति ने झारखंड के विरुद्ध अभियान किया था? तो ये है भास्कर राव पंडित, जो कि मराठा सेनापति थे, इन्होंने झारखंड के विरुद्ध मतलब युद्ध छेड़ा था। अब मुगल कालीन साहित्य में नागवंशी राजाओं का संबोधन था, मतलब क्या संबोधन था? तो ये जमींदार ए खां आलम से संबोधित किया जाता था। अब आगे देखते हैं, रीसा मुंडा द्वारा स्थापित मुंडा राजवंश के प्रथम राजा थे, तो ये थे सुतिया पाहन थे प्रथम राजा। और सुतिया पाहन का राज्य कितने परगना में विभाजित था? तो ये 21 परगना में विभाजित था सुतिया पाहन का राज्य। अब मुंडा राजवंश के अंतिम राजा कौन थे? तो ये थे मदरा मुंडा थे मुंडा राजवंश के अंतिम राजा। नागवंश की स्थापना किसने तथा कब की थी? तो ये किए थे फन्नी मुकुट राय ने चौसठ ईस्वी में किए थे नागवंश की स्थापना। अब आगे देखते हैं, नागवंश का आदि पुरुष माना जाता है, तो ये फन्नी मुकुट राय जी को माना जाता है नागवंश का आदि पुरुष। अब अगला पॉइंट, फन्नी मुकुट राय के माता पिता का नाम क्या था? तो ये माता का नाम था पा, पार्वती और पिता का नाम था पुंडरीक, फन्नी मुकुट राय के। अब आगे देखते हैं, प्रताप राय की राजधानी चुटिया किस नदी के किनारे स्थित थी? तो ये है सोनरेखा नदी के किनारे, चुटिया जो कि रांची में है और ये सोनरेखा नदी के किनारे स्थित है। और ये किसकी राजधानी थी? प्रताप राय की राजधानी थी। अब आगे देखते हैं, बरवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? तो ये लड़ा गया रक्सेल राजा तथा भीम कर्ण के बीच लड़ा गया बरवा का युद्ध।
अब अगला पॉइंट, किस नागवंशी राजा के शासनकाल में घटवाल विद्रोह हुआ था? जो घटवाल विद्रोह हुआ था वो प्रताप कर्ण के शासनकाल में हुआ था। अब गुमला के कोराम्बे में विष्णु की मूर्ति किसने स्थापित की थी? तो ये छत्र कर्ण ने स्थापित की थी गुमला के कोराम्बे में विष्णु भगवान जी की मूर्ति। अब जहांगीर के शासनकाल में दौसा को राजधानी निर्मित करने वाला नागवंशी शासक कौन था? तो ये है दुर्जन साल था। जो दौसा था उसको राजधानी स्थापित किया गया था। अब एनी शाह द्वारा जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस वर्ष किया गया था? तो ये सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में किया गया था, जो जगन्नाथ मंदिर है, और ये एनी शाह द्वारा किया गया था। अब आगे देखते हैं, नागवंश के प्रथम शासक जिन्होंने राय की जगह कर्ण की उपाधि ली थी, तो ये है भीम कर्ण जी ने, नागवंश के शासक थे। अब रातूगढ़ को नागवंश की राजधानी किस शासक ने बनाया था? तो ये उदयनाथ शाहदेव ने बनाया था रातूगढ़ को नागवंश की राजधानी। अब अगला पॉइंट, यदुनाथ शाह की राजधानी क्या थी? तो ये पालकोट थी यदुनाथ शाह की राजधानी। किस चेरो राजा का शासनकाल स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है? चेरो राजा थे ये हैं मेदिनी राय के शासनकाल को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। अब आगे देखते हैं, किस चेरो राजा ने चेरो साम्राज्य का विस्तार हजारीबाग के चौपारण तक किया? तो ये है सबल राय ने। पुराना पलामू किला का निर्माण किस चेरो राजवंशी ने किया था? तो ये प्रताप राय ने किया था, जो पुराना पलामू किला जो पलामू में स्थित है उसका निर्माण प्रताप राय जी ने किया था। अब आगे देखते हैं, पलामू के किस शासक ने औरंगजेब के सेनापति दाऊद खां के डर से इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया? तो ये है चुनराय, इन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था दाऊद खां के डर से। अब अगला पॉइंट देखते हैं, धनबाद के मानवंश के इतिहास जानने का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये है दूध पानी या गोविंदपुर का शिलालेख जो है वो धनबाद के जो मानवंश थे उसको जानने का स्रोत। अब अगला पॉइंट, झारखंड का कौन सा राजवंश सबर जनजाति पर अत्याचार करने के लिए प्रसिद्ध था? तो ये मानभूम वंश था। झारखंड के किस राजवंश को गोमुखी राजा कहा जाता था? तो ये पंचेत राजा को। आगे देखते हैं, झारखंड के किस राजवंश का राज्य चिन्ह चांवर मतलब कपिला गाय का पूंछ था? तो ये पंचेत राजवंश का था। रामगढ़ के सिंह वंश का अंतिम राजधानी कौन सा था? तो ये था पद्मा।
अब अगला पॉइंट, हंसराज देव द्वारा किस राजवंश की स्थापना की गई थी? तो ये है खड़गडीहा राजवंश की। किसने? हंसराज देव द्वारा। अब आगे देखते हैं, आठवीं सदी में काशीनाथ सिंह द्वारा सिंह वंश की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो ये है सिंहभूम में की गई थी। और सिंहवंश के पास किस, मतलब सिंहवंश के किस शासक ने पोराहट को राजधानी केंद्र के रूप में विकसित किया गया? तो यह काशी राम सिंह के द्वारा जो पोर, पोरहाट को क्या बनाया गया था? राजधानी बनाया गया था। अब अगला पॉइंट, रामगढ़ में सिंह राजवंश की स्थापना तेरह सौ अड़सठ में किसने किया था? तो ये किया था बाघदेव सिंह ने किया था। तो दोस्तों ये था इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, इसे एक दो बार देख लें ताकि आपको क्लियर समझ में आए। Thank you for watching this video. Video कैसा लगा वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें Indian GS को। और जो लोग नए हैं वो लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। और जो लोग बाकी वीडियोस नहीं देखे हैं इस क्वेश्चन आंसर सीरीज का, उनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, जाके देख लें ताकि आपको हेल्प मिले एग्जाम में। Thank you.